E.K.G.K.D.S. बोलने वाली गुफा एक जंगल में एक सेर रहता था एक दिन वा आराम करने के लिए जगह तालास कर रहा था कि उसने एक बड़ी गुफा दिखाई दी सेर ने अंदर देखा उसे कोई नहीं दिखा सेर को लग तो रहा था कि कोई ना कोई तो इस गुफा में अवश्य रहता है लेकिन उसे वह गुफा इतनी पसंद आई कि उसका मन उसी में रहने का करने लगा वह गुफा एक सियार की थी थोड़ी ही देर में साम हो गई और सियार अपनी गुफा में आ गया गुफा के बाहर उसे सेर के पैरों के निसान दिखाई दिये सियार बहुत हुशियार था वह सतर्क हो गया वह सेर पर सिकार नहीं बनना चाहता था गुफा में सेर है या नहीं यह पता करने के लिए सियार ने एक चाल चली वह जोर से चिलाया ओ गुफा अगर तुमने रोज की तरह मुझसे बात नहीं की तो मैं यहां से चला जाओंगा सेर ने सियार की आवाज सुनी तो उसके मन में लालच आ गया उसने गुफा के बदले जवाब देने का निश्चे किया उसने दाहार मार दी सेर की दाहार सुन कर चतुर सियार समझ गया और जान बचा कर भाग गया